ओम श्री गणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल Vrat katha astrologer में स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम छठे महीने से नौवें महीने तक कौन से सटीक लक्षण गर्भवती महिला में दिखाई देते हैं जिससे कि आप एक सही अनुमान लगा सके कि आपने एक बेबी बॉय को कंसीव किया है या गर्ल को। दोस्तों, इसमें जो हम आपको जानकारी दे रहे हैं वो बहुत सी गर्भवती महिलाओं से हमने पूछा और उन्होंने ये लक्षण बताए हैं, तभी हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। दोस्तों, ज़रूरी नहीं है कि ये लास्ट ट्राइमास्टर में ये सारे लक्षण आपके अंदर भी दिखाई दे। अगर इनमें से कुछ लक्षण भी आपसे मैच करते हैं तब आप एक अनुमान ज़रूर लगा सकते हैं। दोस्तों, हमारा इस तरह की वीडियो बनाने का सिर्फ ये मकसद होता है कि आप तक सही जानकारी पहुंचे, आप एक सही अनुमान लगा सकें। बाकी हमारा ये उद्देश्य बिल्कुल भी नहीं है कि आप लड़का लड़की में भेदभाव करें। तो दोस्तों, वीडियो को देखकर कोई भी गलत कदम ना उठाएं और कोई भी आपके साथ परेशानी चल रही है तो आप अपने डॉक्टर से सलाह अवश्य करें। दोस्तों, उन लक्षणों को जानने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। सबसे पहले लक्षण की बात करें तो दोस्तों देखिए, छठा महीना गर्भवती महिला का बहुत ही खास माना जाता है क्योंकि बच्चे का विकास बहुत तेज़ी से हो रहा होता है। ऐसे में देखिए, गर्भवती महिला में बहुत सारे मतलब हार्मोन्स बदलते रहते हैं, बहुत सारे बदलाव देखने को मिलते हैं। सबसे पहला बदलाव है दोस्तों, अगर आपने एक बेबी बॉय को कंसीव करा होता है तो आपका जो पेट है उसका भी कलर बदलने लगता है। अगर आपका पेट का जो रंग है या आपकी कमर है काली पड़ जाती है तो ये साइन देखिए लड़का होने का माना जाता है। वहीं पर अगर आपकी कमर में दर्द होना शुरू हो जाता है और ये आपका दर्द मतलब डिलीवरी तक बढ़ता ही रहता है, यानी आपके कमर में हल्का फुल्का दर्द पहले था लेकिन अब कमर दर्द अगर आपका बढ़ गया है तो ये साइन देखिए लड़का होने का माना जाता है। अगला लक्षण है दोस्तों, अगर गर्भवती महिला ने देखिए एक बेबी बॉय को कंसीव करा होता है तो उसके पैरों में यानी उसके तलवे अगर बहुत ज़्यादा पिंकिश हो गए हैं यानी पिंक कलर में हो गए हैं तो ये साइन भी देखिए लड़का होने का माना जाता है। ये लक्षण देखिए जो हमारे बड़े बुजुर्ग हैं उनका मानना है। अगर आपकी प्रेगनेंसी का देखिए लास्ट ट्राइमास्टर चल रहा है तो आप अपने अंदर ये मतलब जो हमने लक्षण बताए हैं इनको ज़रूर नोटिस करें। अगला लक्षण दोस्तों बताया है कि अगर आपका चेहरे का जो रौनक है अगर वापस आ गई है या आपके चेहरे की रौनक बढ़ गई है, शुरुआती दिनों में आपके चेहरे पर बहुत से दाग धब्बे, पिंपल्स या फिर आपका स्किन डल पड़ गया था, लेकिन लास्ट ट्राइमास्टर में आपके चेहरे पर रौनक आ गई है, आपका चेहरा अच्छा हो गया है, स्किन आपकी सही हो गई है, तो ये साइन भी देखिए लड़का होने का माना जाता है। दोस्तों, छठे महीने से देखिए वाइट डिस्चार्ज होना किसी को ज़्यादा होता है, किसी को कम होता है, ये नॉर्मल होता है प्रेगनेंसी में। लेकिन अगर आपको मतलब जो वाइट डिस्चार्ज अगर कम हो रहा है तो ये साइन देखिए लड़का होने का माना जाता है। और वाइट डिस्चार्ज के साथ अगर आपका जो वाइट डिस्चार्ज है मतलब गुलाबी रंग का दिखाई दे रहा है या आपको हल्के फुल्के उसमें रक्त के रेशे नज़र आ रहे हैं, या अगर आपको देखिए गुलाबी रंग का अगर आपको वाइट डिस्चार्ज होता है तो ये साइन भी देखिए लड़का होने का माना जाता है। वहीं पर दोस्तों बहुत सी गर्भवती महिलाओं को वाइट डिस्चार्ज की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा रहती है। अगर उसमें से आपको स्मेल आ रही है, कईयों को देखिए इन्फेक्शन भी हो जाता है, तो आप अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं, क्योंकि इससे देखिए गर्भवती महिला बहुत ज़्यादा मतलब परेशानी होती है, तो आप अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाएँ। दोस्तों ये थे छठे महीने से नौवें महीने में दिखाई देने वाले कुछ खास लक्षण जो लड़का होने पर गर्भवती महिला में नजर आते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर जरूर करें। आप सभी को ओम श्री गणेशाय नमः।